अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी बहुत ज़्यादा हो रहा है आपस में ही झगड़ा झुगड़ा और गोचू को ड्राइवर भी बोला गया और इस चीज़ को लेके बहुत लोगों को मिर्ची भी लगी। विस्तार से सारी बातें बताती हूँ। तो जी आप लोगों को पता ही होगा कि घोंचू ने एक कम्युनिटी लगाया था, जो कि घोंचू ने नहीं लगाया था, खुद पिटारा ने लगाई थी वो कम्युनिटी, जिसको छुपाने के लिए पिटारा ने एक ड्रामा भी की, वो सारा भी आप लोगों को बताऊंगी। तो घोंचू ने कम्युनिटी लगाया था, अपने सपोर्टरों को डिसऑन किया और फिर उसने जो सपोर्टर आते हैं, अब इनका झगड़ा तो कितने दिन से चल रहा है, कभी हाजरा के नाम पे तो कभी केस के नाम पे, तो कभी किसके, तो कभी किसके नाम पे, और वो झगड़े को लेके आज तक के टोंटबाजी कहीं ना कहीं चलती रहती है, जिसको लेके इसके सपोर्टरों ने, जो पुराने सपोर्टर है ना, उन लोगों ने पर्सनली पिटारा को बहुत ज़्यादा प्रेशर किए कि तुम लोग एक कम्युनिटी डाल के और इन सबको डिसऑन करो, जो लोग भी केस की टीम बने हुए हैं ना कि हम केस कर रहे हैं, हम केस, हम लीगल टीम है, इन सबको डिसऑन करो। तो पिटारा ने अ, पता ही है आप लोगों को उसकी चालाकी कि वो हमेशा क्या करती है, वो दूसरे के कंधे पे बंदूक रख के चलाती है। उसी तरह से उसने एक लंबी चौड़ी कम्युनिटी लिखी और जाके लगाई कहाँ पे, गोचू के चैनल पे लगाई। और वो हैंडराइटिंग, लिखावट, वो सारा कुछ अगर आप लोग देखोगे ना तो पिटारा का है, क्योंकि गोचू को लिखने नहीं आता है। आप लोगों को याद होगा जब भी गोचू की कोई भी मैसेज लीक होता है ना तो उसके अंदर वो हमेशा है ना वॉइस मैसेज ही भेजता है, चैट मैसेज बहुत कम रहता है। और वो भी कहाँ रहता है, जहाँ पे पिटारा खुद रिप्लाई कर रही होती है ना, वहाँ पे गोंचू का मैसेज रहता है, वरना तो गोंचू का मैसेज सिर्फ और सिर्फ वॉइस में रहता है, क्योंकि गोंचू को लिखने नहीं आता है। तो इतनी बड़ी कम्युनिटी गोंचू कैसे लिख सकता है? तो ये गोंचू ने नहीं बल्कि पिटारा ने कम्युनिटी लिख के अपनी लीगल टीम को डिसऑन कर दी अपने पुराने सपोर्टरों के प्रेशर में आके। अब इसके बाद में क्या हुआ ना कि इसके सारे सपोर्टर बैठ के ना खूब मजा मस्ती करने लगे और उनकी मजाक उड़ाने लगे, जो भी इनकी लीगल टीम के जो सपोर्टर थे उन सब की मजाक उड़ाने लगे। और मतलब ये सारी चीज़ें देख के जाहिर सी बात है जो टीम है उनको भी बुरा लगा। उन लोगों ने फिर बात की होंगे इससे पिटारों से, तो पिटारों ने फिर आप लोगों को पता ही है किस तरह से बच जाती है, झूठ बोल देती है, मुझे तो पता ही नहीं था, मुझे नहीं पता कि गोचू ने ऐसा क्यों किया, मैं नहीं जानती गोचू ने ऐसे क्यों किया।
तो वो तो बच गई, पल्ला झाड़ ली। जैसे कि मैंने पहले ही बताई थी, जिस दिन कम्युनिटी लगी थी ना, मैंने वही दिन बताई थी कि ये अपने आप को बचाने के लिए ना गोंचू के ऊपर सारा मलबा डाल देंगी कि मुझे नहीं पता ये सारा गोंचू ने किया है, जबकि आप लोगों को ये बात अच्छे से पता है कि गोंचू पिटारा के बिना पूछे एक निवाला भी नहीं खाता और टॉयलेट भी नहीं जाता। तो फिर इतने सारा मलबा गोंचू के ऊपर डालते हुए अपने आप को साफ कर ली और फिर इसकी लीगल टीम ने आके बताई कि वो गोंचू ने डाल दिया था, उसने बोली है पिटारा ने कि वो आइंदा ऐसा कुछ नहीं करेगा और करेगा तो फिर मैं देख लूँगी इसको। तो वापस से मतलब वो जो काला मुंह था ना वो पुराने सपोर्टरों के ऊपर चले गया, जिसको लेके इनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया पुराने सपोर्टरों को। उनकी जो लीगल वाले सपोर्टर है उन लोगों ने फिर, अ, ये किए, प्रेशर डाले, बात किए, जो भी किए। उसके बाद में फिर, अ, इसने गोंचू ने एक वीडियो बनाया, गोंचू ने एक वीडियो बनाया और मतलब के बोल दिया कि नहीं ये तो हमारे सपोर्टर है, हम तो इनकी बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। मतलब वही डिसऑन, पहले कम्युनिटी डाल के डिसऑन किया, फिर वीडियो बना के ऑन किया, जो कि लोग हमेशा करते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं। फिर इसने ऑन कर लिया, फिर इनके सपोर्टरों को फिर से गुस्सा आ गया कि भाई तूने अभी डिसऑन किया था हमारे बोलने पे, अब उनके बोलने पे तूने फिर से ऑन कर दिया। तो वो वीडियो को लेके फिर बहुत ज़्यादा बातें होने लगी और इसकी एक सपोर्टर ने फिर एक वीडियो बनाते हुए वीडियो में गोंचू को बोली कि ये ड्राइवर है, ये कौन है, ये ड्राइवर है। तो भाई वो तो उसने सही बोली वैसे तो, लेकिन भाई इन लोग तो अम्मा बने हुए हैं ना, गोंचू की और पिटारा की अम्मा बने हुए हैं। तो इसके लिए फिर इन लोगों ने उस जो सपोर्टर है ना उसके ऊपर इन लोग सब जने चढ़ गए और इन लोग उसके लिए खूब बुरा बुरा बोलना शुरू कर दिए, लाइवें लगा लगा के खूब धोए उसको, वीडियो बना बना के खूब धोए उसको और बोले कि ये तो सपोर्टर नहीं है, ये गोंचू को ड्राइवर क्यों बोल रही है। जो दिख रहा है वो बात तो उसने बोल दी अपने मुंह से। जाहिर सी बात है ना, कहीं से भी आप लोगों को लगता है कि वो उसका हस्बैंड है, वो ड्राइवर से कम तो नज़र आता नहीं है। तो इस चीज़ को लेके फिर उन लोगों ने, अ, मतलब आपस में लड़ाई झगड़े ये सब शुरू कर दिए। कोई गोंचू के लिए लड़ रहा है तो कोई पिटारा के लिए, तो कोई अपने आप के लिए, ऐसे करके इनके सब के बीच में आपस में ही खूब झगड़े होने लगे। और पिटारा ने सोची कि अब ये बीच में ना कंटेंट लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि ये जो आपस के झगड़े हैं ना ये कम्युनिटी से ध्यान हटाया जाए, आपस में जो लड़ रहे हैं इनका ध्यान हटाया जाए। तो उसने क्या करी, कौसर की डिलीवरी वाला कंटेंट लेकर आ गई बीच में ताकि सबका ध्यान हट जाए। लेकिन खैर पिटारा का ये प्लान तो हो गया चौपट, कोई का ध्यान नहीं हटा, बल्कि उन लोग वही तरह से उसी तरह से लड़ाई झगड़े ये सब चालू ही रखे थे। फिर पिटारा ने सोची कि जो पुराने सपोर्टर है ना, क्यों ना मैं उनको एक काम दे दूं।
जो काम मैं दूंगी ना उसकी वजह से न्यू कंट्रोवर्सी शुरू हो जाएंगी। अब ये बात इसने अपने सपोर्टरों को तो बताई नहीं होंगी कि जो मैं न्यू कंटेंट दे रही हूँ, न्यू स्क्रिप्ट दे रही हूँ, उससे होगा क्या। उससे ये होगा कि उनका ध्यान हट जाएगा, फिर कोई और आके जवाब देगा, फिर उनसे लोग लड़ने में लग जाएंगे और लीगल टीम के साथ में इनके झगड़े ख़त्म हो जाएंगे। क्योंकि ये जो पुराने सपोर्टर है वो एक तरफ है, लीगल टीम है वो एक तरफ है, ये दोनों के आपस में हो रहे हैं झगड़े और बीच में पिसे जा रहा है गोंचू और पिटारा। तो इसने देखो कितना दिमाग लगाई। अब जाहिर सी बात है कि इसको व्यूज़ किससे आते हैं, कौसर से आते हैं या तो फिर गोंचू से आते हैं या सलमा और असगर से आते हैं, बस ये चार जने हैं जिससे इसको व्यूज़ आते हैं। तो फिर इसने क्या की, बेशरम औरत ने, इसने अपने पुराने सपोर्टरों को स्क्रिप्ट दे दी और इसने बोली कि तुम लोग ये बात उठाओ कि अम्मा नज़र नहीं आ रही है। जाहिर सी बात है जो बाबा है ना वो वीडियो नहीं डाल रहा है, दो वीक हो गए मेरे ख्याल से वो वीडियो नहीं डाल रहा है। और सलमा शुरू दिन से ही अपनी माँ को वीडियो में नहीं ले रही है, क्योंकि पिटारा ने ही बोल के भेजी है कि तुम सलमा की वीडियो में नहीं आओगी वरना मैं गटर में गिर जाऊंगी, मैं नाले में कूद जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी, मैं मिट जाऊंगी, मैं लुट जाऊंगी, मैं किसी के भी नीचे सो समझ गए ना जाऊंगी। तो इसके लिए वो वीडियो में नहीं आ रही है। तो इस बेहुदा औरत ने अपने पुराने सपोर्टरों को स्क्रिप्ट दी कि तुम लोग ये बात उठाओ कि पिछली बार जब अम्मी गई थी तो सलमा ने उसकी टांगों पे मार मार के अम्मी की टांगें तोड़ दी थी और अभी तो दो हफ्ते से अम्मी ना नज़र नहीं आ रही है किसी के भी वीडियो में और अम्मी ना मुझे कांटेक्ट नहीं कर रही है। अब ये आके इसके सपोर्टर बात कर रहे हैं हाँ, कि सलमा ने अब पता नहीं ऐसा क्या कर दी है इसकी माँ को, जो इसकी माँ है ना किसी के भी राब्ते में नहीं है, किसी के कांटेक्ट में नहीं है। अब आप लोगों को पता ही होगा कि वो आके अगर यहाँ पे सलमा के वीडियो में आके अगर वो जवाब देती है कि नहीं मेरी तबीयत ठीक है, मैं कांटेक्ट में हूँ, या जैसे पिछली बार भी तो इसने की थी ना, अम्मा को दवाई नहीं दिला रहे हैं, अम्मा की टांगे तोड़ दिए हैं ये वो, फिर अम्मा को आके एक वीडियो बनानी पड़ी थी जिसके अंदर अम्मा ने बोली थी कि पिटारा ऐसे क्यों बोल रही हो पिटारा, मैं ठीक हूँ पिटारा, मैं दवाइयाँ भी ले रही हूँ पिटारा, तुम अपने सपोर्टरों को बोलो ना पिटारा कि मुझे गालियाँ ना दे। याद है मस्जिद नबी में बैठ के वो औरत ने वीडियो बनाई थी। तो ये वही कर रही है कि मैं ऐसा कुछ बातें करवाऊं ताकि वो मस्जिद नबी में जाके वापस से इस तरह की वीडियो बनाए और फिर ना मैं सिंपैथी लूँ, मैं बोलूँ कि देखो मेरी अम्मा वहाँ जाके ना सलमा की हो गई, सलमा ने भड़का ली, सलमा ने अपने तरफ कर ली, मतलब गेम कितना अच्छा खेलती है ये।
तो इसके लिए इसने ये सारा स्क्रिप्ट दी है अपने सपोर्टरों को ताकि अम्मा आके या तो वीडियो बनाए, और अम्मा अगर नहीं आएंगी तो सपोर्टर मिलके salma को, अ, ट्रोल करे कि salma ने ऐसा कुछ कर दी है उसकी माँ को। ये, ये जताना चाह रही है कि इसकी माँ को ना जान से मार दिया गया है, जिसकी वजह से ना वो किसी के भी कांटेक्ट में नहीं है। जबकि इसको बहुत अच्छे से पता है कि इसकी माँ ना उम्रा करने गई है। एक महीने में दूसरी बार इसकी माँ उम्रा करने के लिए गई है, और ये बात salma ने खुद अपनी वीडियो में भी बताई है कि अम्मी उम्रा करने गई है, लेकिन ये जानबूझ के ऐसे कर रही है ताकि salma के ऊपर कोई बड़ा ब्लेम डाल सकूं, salma को गंदा कर सकूं और एक न्यू कंट्रोवर्सी लाऊं, ताकि है ना सब के सब इस कंट्रोवर्सी में पड़ के लड़ने के लिए बैठ जाए salma से, और फिर है ना ये जो इनके आपस के झगड़े हैं ना वो ख़त्म हो जाए। पिटारा कितना दिमाग लगाती है, आप लोग खुद सोचो। और रही बात के पिटारा के कांटेक्ट में अम्मा नहीं है, अच्छा पिटारा ने तो कितनी बार आके ये बोली है कि मैं मेरे सपोर्टरों को स्क्रिप्ट नहीं देती हूँ, मैं उनके कांटेक्ट में नहीं हूँ। और इसके सपोर्टर खुद भी बोलते हैं कि नहीं, हमें जो वीडियो में नज़र आता है ना तो वही के ऊपर हम लोग रिव्यू देते हैं, हम लोग रिएक्शन देते हैं, हम लोगों को कोई पीछे से स्क्रिप्ट नहीं मिलती है। तो तुम लोग ये बताना कि अगर तुम लोगों को पीछे से स्क्रिप्ट नहीं मिलती है तो तुम लोगों को कैसे पता कि वो कांटेक्ट में नहीं है, उसका राब्ता नहीं हो रहा है, वो सबसे कट हो गई है, खास करके पिटारा से। ये बात कौन बताया? ये तो पर्सनल बात है ना। जब तक के पिटारा तुम लोगों को नहीं बताएंगी, तुम लोगों को कैसे पता चलेगा कि पिटारा राब्ते में है कि नहीं है? मतलब तुम्हारा झूठ यहाँ पे, अ, पकड़ा जाता है कि तुम लोग झूठे हो, तुम लोगों ने झूठ बोले और पिटारा स्क्रिप्ट देती है। ये बात यहाँ पे सच्ची साबित होती है कि हाँ पिटारा ही स्क्रिप्ट दे के ना बातें करवाती है अपने सपोर्टरों को, वो खुद कंटेंट देती है कि इस मुद्दे के ऊपर कंटेंट बनाओ, वो खुद देती है। वरना तो फिर पर्सनल अगर इन लोगों को स्क्रिप्ट नहीं मिलती है तो ये पर्सनल बात कैसे बाहर आई कि पिटारा के कांटेक्ट में नहीं है अम्मी? सोचने वाली बात है ना। और दूसरी बात कि पिटारा की अम्मी उसके कंटेंट में कांटेक्ट में नहीं रहेंगी, ऐसा हो सकता है आप लोगों को लगता है? क्योंकि ये औरत ने ये बात पिछली बार भी बोली थी कि अम्मी से ना मेरी बात नहीं हो पा रही है, मुझे नहीं पता अम्मी कैसी है, अम्मी की तबीयत ख़राब है, मुझे बड़ा डर लग रहा है, ऐसे करके इसने वीडियो बनाई थी। और उसी के जवाब में इसकी अम्मी ने वीडियो बनाई थी कि पिटारा कल ही तो तुम्हारे से मेरी बात हुई है, पिटारा सुबह ही तो मेरी तुमसे बात हुई है, तुम ऐसे क्यों बोल रही हो कि मैं तुम्हारे कांटेक्ट में नहीं हूँ? पिटारा सुबह ही तो हमने बात की है, मैंने तुमको बताई कि मैं दवाई लेकर आई हूँ पिटारा, याद है? ये वही वाला गेम है ना, फिर से रिपीट कर रही है ताकि एक न्यू कंट्रोवर्सी होए।
इतनी कोई ये जाहिलियत से भरी हुई जल्लाद औरत है और गिरी हुई औरत है। बाकी ये सलमा को बदनाम करने की जाहिर सी बात है, करेंगी ही कोशिश ताकि ना इसकी माँ वापस आ जाए। अ, इसकी माँ को बुलाने के लिए ये हर हद तलक के जाएंगी, ये बहुत गिरी हुई हरकतें करेंगी। रमज़ान हो जाने दो, फिर आप लोग इसकी हरकतें देखना, क्योंकि अभी इसका कंटेंट चल रहा है ना, कभी मीटअप के नाम पे, कभी कौसर के आने के नाम पे, तो कौसर की डिलीवरी के नाम पे, तो कौसर के बच्चे के नाम पे अभी चल रहा है कंटेंट। जब ये कंटेंट के ऊपर व्यूज़ नहीं आएंगे ना, उसके बाद में फिर आप लोग देखना कि ये क्या करती है और ये कैसे अपनी माँ को, सलमा को, इन सबको कंटेंट बना के यूज़ करती है। बाकी आप लोगों को ये बात अच्छे से पता है कि सलमा अपनी माँ के साथ में कैसे रहती है, कैसे नहीं रहती है, जो उसकी बेस्ट फ्रेंड भी नहीं है, जो ज़्यादा जानती भी नहीं है, बस वहाँ पे उम्रा करने के लिए गई थी नताशा, उसने क्या वीडियो में बोली, उसने क्या बयान दी, सभी को पता है भाई, सभी को पता है कि नताशा ने क्या बोली थी। और जिनको नहीं पता है ना वो लोग अभी सुन लीजिए। ये अ, ऐसा तो है नहीं कि ये सलमा की दोस्त है, सितारा की दोस्त नहीं है, उसकी कोई दुश्मन है, ऐसा तो है नहीं। पिटारा ने तो खुद ही बोली है कि ये मेरे कांटेक्ट में है, ये मेरी दोस्त है, इसके साथ में वो फेशियल वगैरह करवाने गई थी और भी बहुत मदद की है इसने, इसकी नताशा ने पिटारा की। तो वो तो पिटारा के खिलाफ जाके तो कुछ नहीं बोल सकती ना, जो सच है उसने वो बोली, क्योंकि वो हमेशा नताशा बोलती है कि मेरा किसी से कुछ नहीं है, मेरे लिए सब दोस्त है। तो ये क्लिप सुनिए।
लोग जो है ना वो बहुत ज़्यादा हेट देते हैं, पता नहीं क्यों, जो भी रीज़न होगा, अब हर बंदे की मर्जी है, उनकी मर्जी के बगैर तो नहीं बना सकती उनकी वीडियो। मैंने वैसे भी इतना सही क्लिप लेना था वहाँ पे, आपको पता है मस्जिद नबवी वगैरह में मैंने इतनी वीडियोस बनाई नहीं, मैंने इतने इतने से क्लिप्स लिए हैं, वो भी जब फ्री टाइम होता था तब। सो बस ये वाला सीन है। बाकी माशाल्लाह उनकी अम्मी खैरियत से हैं। इतने कमेंट्स है कि यार सलमा ख्याल नहीं रखती है वो, यार उनकी अम्मी है वो ख्याल रखेंगे तो क्या आप लोग ख्याल रखोगे क्या यार, ऐसी कोई भी बात नहीं। वो माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक थी और सब बैठे हुए थे, वो इफ्तारी वगैरह कर रहे थे, वीडियोज़ में नहीं आती, वो उनको पता होगा कि क्या रीज़न है, बाकी तो सब ठीक ठाक थे माशाल्लाह। फिर उसके बाद।
जी, सुन लिया आप लोगों ने नताशा का क्या कहना है, ये भी आप लोगों ने सुन लिया। और वो जो कमेंट मैंने अपनी वीडियो में लगाई थी नताशा का, जिसके अंदर वो बोल रही थी कि वो अपनी माँ को ना फूलों की तरह रखती है, पलकों पे बिठा के रखती है, बैठे बैठे उसको खाने देती है, हर एक चीज़ हाथ पे देती है, मतलब कि जैसे एक बेटी को होना चाहिए ना, वो बोलते हैं ना नसीब वाली होती है वो माँ जैसी, ऐ- ऐसी औलाद जिसको मिलती है जो कि सलमा है। और बदनसीब होती है वो माँ जो पिटारा जैसी औलाद होती है जिसकी। तो पता नहीं वो अपने नसीब को क्यों बद करने के लिए पाकिस्तान आ जाती है। बाकी उसके खुश नसीब दिखती है वो जब वो सलमा के पास रहती है। तो जब गैर आके बता रहे हैं कि सलमा इतना ख्याल रखती है अपनी माँ का, तो ये दूर बैठे बैठे कैसे झूठ बोल सकती है कि उसकी माँ को मार दिया गया है, उसकी माँ की टांगें तोड़ दी गई है, उसकी माँ को तो बस पता नहीं ऐसा क्या कर दिया गया है कि वो गायब हो गई है, वो राब्ते में नहीं है। अब जाहिर सी बात है कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, सलमा अपनी चुपचाप से व्लॉगिंग कर रही है, बाबा ने भी अपनी वीडियो बनाना बंद कर दिए है, किसी की भी ना बात हो रही है ना कुछ हो रहा है। तो ये लोग जानबूझ के कर रहे हैं ताकि फिर असगर बाहर आए या बाबा वीडियो बना के अपनी बीवी को दिखाए या वो फिर मजबूरी में सलमा की वीडियो में आके कोई बयान दे, फिर ये लोग उस चीज़ को लेके कंट्रोवर्सी करेंगे और फिर घूम फिर के मुद्दा कहाँ जाएगा, सलमा के ऊपर। किसके ऊपर भौंकेंगे, सलमा के ऊपर। यही इनका है ना मोटिव होता है, ये इसका गेम होता है। पिटारा तेरे को शर्म आनी चाहिए कि तू इतने गंदे गंदे स्क्रिप्ट पे लिख लिख के अपने सपोर्टरों को देती है, और सपोर्टर को तो भाई क्या लेना देना किसी से, पहले तुम लोग अपनी तो बचा लो। वो जो लीगल टीम तुम लोगों की बजा रही है, सही वाली बजा रही है, पहले उससे तो बच लो तुम लोग, फिर बाद में बैठ के ना सलमा के पीछे लगना। अपना तो तुम लोग जवाब दे नहीं पाए, रोते रोते पहुंच गए, साजिद भाई साजिद भाई हमें बचा लो, लीगल टीम है ना हमें मस्त धो रही है। तो तुम लोगों ने ऐसे करके पिटारा से कम्युनिटी लगा के उनको खुश कर दी पिटारा ने, और फिर बाद में गोंचू से वीडियो बनवा के लीगल टीम को खुश कर दी। और मैं हमेशा बोलती हूँ ना, ये इसी तरह से ना बेवकूफ़ बनाती है अपने सपोर्टरों को। अ, जैसे कि वो एक मूवी है ना जिसके अंदर कादर खान को ना गोविंदा लात मार के निकाल देता है सुबह में, और फिर रात को भाई भाई बोल के ना अपने घर पे लाके सुला देता है। उसी तरह से पिटारा अपने सपोर्टरों के साथ में जब मर्जी आता है लात मार के निकाल के डिसऑन कर देती है, फिर जब मर्जी आती है ना तो उनको अ, चापलूसी करके ऑन कर लेती है। और सपोर्टर भी बड़े ही बेवकूफ़ है भाई, दुम हिलाते हिलाते चले जाते हैं। और ये बात आप लोगों को याद होगी, मैंने बताई भी थी कि अभी इतने डिसऑन किया है ना, अभी कुछ दिन जाने दो फिर ये ऑन करके बैठ जाएंगी, और ये लोग भी बेशर्मों की तरह दुम हिलाते हिलाते पहुंच ही जाएंगे उसके पास में, जो कि लोग हमेशा ही यही करते हैं। और ये हम दिल से नहीं बोल रहे, ये हम हमेशा हमने देखे हैं, यही हुआ है, इसके लिए हम ऐसी बातें कर रहे हैं, वरना हमें क्या ज़रूरत पड़ी है भाई ऐसी बातें करने की। खैर तो ये था सारा ड्रामा। तो गोंचू को इसके सपोर्टर ने मस्त बोली कि ड्राइवर है, और जिसके वजह से जो अम्मा सपोर्टर बनी हुई है ना उनको बुरा भी बहुत लग गया। तो भाई बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है, तुम लोगों को जो सच है उसने वो बोल दी। अब तुम लोगों को मिर्ची लग गई कि इसको ड्राइवर क्यों बोल दिए। तो भाई ड्राइवर को ड्राइवर ना बोले तो क्या बोले? आप लोग खुद बताओ कि आप लोगों के हस्बैंड इस तरह से अ, थैला ले लेके तुम लोगों के पीछे पीछे घूमते हैं? नहीं ना, हस्बैंड कैसे होते हैं नॉर्मल हस्बैंड, वो सभी को पता है। ये सिर्फ और सिर्फ एक ड्राइवर की ड्यूटी निभा रहा है तो उसको ड्राइवर बोल दिए। अरे तुम लोगों को इतना क्यों बुरा लग रहा है, कोई और तो बात नहीं है। अब मैं जिसको बोल रही हूँ वो समझ ही गई होगी। खैर चले, हमें क्या लेना देना भाई। बाकी सलमा के लिए तू कितने भी प्रोपेगेंडा कर ले पिटारा, कुछ भी कर ले, मैं तो यहाँ से सलमा को यही मैसेज दूंगी कि सलमा ये कुछ भी करे, मर जाए, मिट जाए, लुट जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन तुम आके इसको जवाब नहीं देना।
और कोई भी आके तुम्हारे घर पे से इसको जवाब ना दे। रही बात अम्मा की, तो अम्मा को मुनासिब लगेगा तो अम्मा खुद अपना चैनल बनाए और जवाब दे, क्योंकि चाचा के चैनल से भी जवाब देती है ना, तो बोलते चाचा बोलने लगा रहे, चाचा खुद बोलने लगा रहे, अम्मा नहीं बोलना चाहती थी। अम्मा तो किकली काकी है, चाचा प्रेशर दे के बोलने लगा रहे। तो अम्मा को चाहिए कि वो भी चैनल खोल लेवे और अपने चैनल से ही जवाब दे। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।